Hi, welcome to my channel. इस वीडियो में हम समझेंगे how to check a perfect square number. Means यदि आपको एक नंबर दिया हुआ है तो आप कैसे फाइंड करोगे कि वो perfect square number है या नहीं। तो इस वीडियो में हम केवल यही समझेंगे कि एक नंबर जो है गिवन नंबर perfect square होगा या नहीं होगा। तो इसमें हम दो मेथड से समझेंगे, ठीक है। तो पहले पहले हम मेथड नंबर 1 लिखते हैं। आपका मेथड नंबर 1 है फर्स्ट, ये मेथड है प्रॉपर्टी मेथड। प्रॉपर्टी मेथड या आप बोल सकते हैं negation method. Property method or you can say negation method. Negation method क्यों बोल रहा हूं मैं? क्योंकि इस मेथड से, प्रॉपर्टी मेथड से आप केवल ये पता कर पाएंगे कि वो जो गिवन नंबर है वह perfect square नहीं है, मतलब नहीं केवल फाइंड कर पाएंगे, मतलब ये पता नहीं हो पाएगा कि वो है कि नहीं, केवल ये पता कर पाएंगे जरूर कि वो नहीं है। जैसे मैं यहां पर पहला प्रॉपर्टी यूज कर रहा हूं, फर्स्ट प्रॉपर्टी। प्रॉपर्टी मेथड में पहला प्रॉपर्टी है कि इफ, यदि if the given number ends with 2, 3, 7 और 8, मतलब इन चार डिजिट्स से यदि एंड करता है, मतलब यूनिट्स प्लेस पर यदि वो गिवन नंबर में यूनिट्स प्लेस पर 2, 3, 7, 8 आता है, then that number will never be, will never, कभी भी नहीं हो सकता, will never be a perfect square, right. ये है आपका पहली प्रॉपर्टी और इसको यूज करके आप बहुत जल्दी आप ये पता कर लोगे कि वो perfect square नहीं है, ठीक है। केवल ये पता कर पाओगे कि वो नहीं है, मतलब इसमें केवल नहीं की बात किया जाएगा। 2, 3, 7, 8 से यदि एंड करता है, जैसे मैं मान लीजिए क्वेश्चन पूछ दिया कोई ऑप्शन ए, यहां पूछ दिया कि 2, 7, 9, 5, 8, बताइए कि ये नंबर जो है perfect square है या नहीं है। तो बस आप देखोगे कि यहाँ पर इसके एंड में 8 है, 8 है तो डायरेक्ट बोलोगे कि this is not a perfect square number, नहीं है, क्योंकि 2 3 7 8 से एंड होने वाले नंबर कभी भी perfect square नहीं हो सकते। जैसे कि बी क्वेश्चन पूछ दिया कि 1 2 8 128, ये perfect square है कि नहीं, तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि इसके एंड में क्या है, 8 आ रहा है। यदि तीसरा पूछ दिया 7 7 7, ये perfect square number है कि नहीं, तो कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि इसके एंड में क्या है, 7 है। तो मतलब देखिए बहुत सारे नंबर, जैसे कि अब यहाँ पर सी हमारे पास डी मान लीजिए ऑप्शन पूछा कि 1 2 8 7 5 3, ये नंबर जो है 1 2 8 7 5 3, ये नंबर perfect square number है या नहीं, तो देखोगे आप कि एंड में मतलब यूनिट्स प्लेस पर 3 है, तो हम पढ़े हैं कि 2 3 7 8 यदि एंड प्लेस पर आता है तो वो perfect square नहीं होगा, तो ये भी नहीं होगा। तो ऐसे करके आप यदि एंड में 2 3 7 8 यदि लाते हैं किसी नंबर के तो perfect square नहीं हो सकता। ये पहला रूल। तो ये शॉर्टकट तरीका है, इसको याद कर लीजिए। 2 3 7 8 यदि आता है किसी नंबर के एंड में तो वो perfect square नहीं होगा। और ये जो पढ़ रहे हैं हम methods, ये केवल हम निगेट करने वाले methods हैं, मतलब कि केवल हम ये पता कर पाएंगे कि वो नहीं होगा perfect square. अब हम चलते हैं दूसरे प्रॉपर्टी पर। तो दूसरे प्रॉपर्टी क्या कहती है कि यदि ऑड नंबर ऑफ जीरोज से एंड होता है, यदि ऑड नंबर ऑफ जीरोज आता है एंड में, ऑड नंबर ऑफ जीरोज, यदि ऑड नंबर ऑफ जीरोज आते हैं एंड में, कहां पर, एंड्स विथ, यदि एंड होता है तब वो perfect square नहीं हो सकता। Never a perfect square number. इसका मतलब क्या हुआ कि जब ऑड नंबर ऑफ जीरोज रहेंगे तभी हम बोलेंगे कि वो perfect square नहीं है। इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि मान लीजिए कि 1 के आगे ऑड नंबर ऑफ जीरोज लगा दिए 1000, तो 1000 क्या होगा, perfect square नहीं हो सकता। तो यदि मैं ये करूं कि 8000, ये भी perfect square नहीं हो सकता। यदि मैं लिखूं कि 16,000, ये भी perfect square नहीं हो सकता। These are not perfect square numbers. यदि मैं लिखूं 25,000, this is also not a perfect square number. तो आप कहोगे कि सर तब तो ये होगा 2500 is a perfect square number. हाँ, ये कह सकते हैं, लेकिन मतलब कि इवन रहेगा तो हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। जैसे कि 2500 क्या है, एक perfect square है क्योंकि इसमें इवन नंबर ऑफ जीरोज है, लेकिन ये हमेशा पॉसिबल नहीं है। जैसे मान लीजिए कि मैं लिखूं यहाँ पर और 200, 200 में भी तो इवन नंबर ऑफ जीरोज है, लेकिन 200 क्या है, Perfect Square नहीं है। इसीलिए हम यहाँ पर जो बता रहे हैं methods, इसमें केवल हम ये पता कर रहे हैं कि जब ये कंडीशन फॉलो होगा तो डेफिनेटली वो नहीं होगा, never a perfect square number. ऐसा कुछ हम निगेशन देख रहे हैं, निगेशन, निगेशन मतलब कि नहीं होगा Perfect Square जब ये कंडीशन फॉलो होंगे। मतलब कि ऑड नंबर ऑफ जीरोज यदि आता है किसी भी नंबर के एंड में, ऑड नंबर ऑफ जीरोज मतलब 3 3 0 जाते हैं, 5 0 जाते हैं, या 7 0 जाते हैं, 9 0 जाते हैं, तो वो नंबर जो है Perfect Square कभी भी नहीं हो सकता। जैसे कि मैं आपको यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल्स दे करके बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि आपको यहाँ दे दिया कि ए ऑप्शन 81,000, क्या ये Perfect Square number है या नहीं? तो आप कहेंगे नहीं है Perfect Square number, क्योंकि इसके एंड में ऑड नंबर ऑफ जीरो जा रहे हैं, तो तुरंत आप कहोगे नहीं। बी यदि मान लीजिए है 810 दे दिया मान लीजिए, तो इसमें भी क्या है, एक आ रहा है, तो यदि एक आ रहा है तो ये भी ऑड नंबर है। देखिए ऑड नंबर्स क्या होते हैं, 1 3 5 7 9, तो यदि एक जीरो आता है या 3 0 जाते हैं या 5 0 जाते हैं या 7 0 जाते हैं, 9 0 जाते हैं, 11 0 जाते हैं, ऐसे करके कोई एंड करेगा नंबर तो समझिए कि वो Perfect Square नहीं होगा। जैसे कि हम तीसरा नंबर ले लेते हैं 2 5, ये ठीक है, 25 के आगे कितने जीरोज हैं, 3 एंड 2 5, 5 जीरोज हैं, 5 क्या है, ऑड नंबर है, बिल्कुल this can't be a perfect square, मतलब this is not a perfect square. तो हम लोग ये दो प्रॉपर्टी से समझ गए इतना कि मतलब कि क्या होगा, मतलब बहुत फास्ट बता सकते हैं, केवल देख करके उसके डिजिट्स को देख करके बता सकते हैं कि वह Perfect Square होगा या नहीं होगा, मतलब नहीं होगा ये पता करेंगे, ठीक है, नहीं होगा, एकदम याद रखिए इन दोनों वर्ड से बस ये पता करना है कि नहीं होगा। होने का कंडीशन हम बाद में चेक करेंगे प्रॉपर्टी नंबर 2 में। हम प्रॉपर्टी नंबर पहला पढ़ रहे हैं, मतलब मेथड नंबर 1 पढ़ रहे हैं। मेथड नंबर जब 2 पढ़ेंगे तो उसमें बताऊंगा मैं कि एग्जैक्टली कैसे फाइंड करेंगे कि वो नहीं है या है, ठीक है। अब इसमें आते हैं थर्ड प्रॉपर्टी। यदि इससे भी पता नहीं चला, मतलब ऐसा नंबर दे दिया है जो इन दोनों प्रॉपर्टी से पता नहीं चल पाया कि वो Perfect Square नहीं है, तो कैसे पता करेंगे कि वो नहीं है तीसरे वाले से। चलिए थर्ड प्रॉपर्टी देखते हैं। थर्ड प्रॉपर्टी ये है कि यदि हम ये करते हैं डिविजिबिलिटी बाई 3, मतलब डिविजिबिलिटी बाई 3 मतलब हम 3 से डिवाइड करेंगे, डिविजिबिलिटी बाई 3 मीन्स उस नंबर को हम 3 से डिवाइड कर देंगे। यदि डिवाइड करने पर रिमाइंडर आता है और वो रिमाइंडर यदि आता है 2, तब क्या होगा, never a perfect square number, never a perfect square number, मतलब वो जो गिवन नंबर होगी वो क्या होगी, perfect square number नहीं हो सकती कभी भी, square number. तो this is also a very true method. जैसे कि यदि 2 रिमाइंडर आता है तो नहीं होगा। जैसे कि मान लीजिए आप ले लेते हैं 11, 11 क्या है, एक perfect square number नहीं है। क्यों? क्योंकि 3 से यदि डिवाइड करेंगे तो 3 से डिवाइड करते हैं तो 3 3 जा 9 जा बार जाएगा, यहाँ पे 2 रिमाइंडर बचेगा, है कि नहीं। 2 रिमाइंडर जब आ गया तो कह देंगे हम बिल्कुल ही ये नंबर क्या है, perfect square number नहीं है। और आपको पता भी है कि बिल्कुल ही नहीं है। जैसे कि ऐसे ही बहुत सारे नंबर, जैसे मान लीजिए कि 101 है, यदि पता करना है कि 101 perfect square number है या नहीं है तो 3 से डिवाइड कर लीजिए। 3 से डिवाइड करेंगे तो 3 3 जा 9 होगा, और क्या आएगा यहाँ पे 9 से डिवाइड करेंगे 1 आएगा, 11 आ जाएगा, और 3 3 जा 9, मतलब कि यहाँ पर जो है यहाँ पर आ जाएगा फिर 2 रिमाइंडर। जब 2 रिमाइंडर आ गया तो समझिए कि perfect square number नहीं होगा। ऐसे ही बहुत सारे हम निकाल सकते हैं। जैसे मान लीजिए लेते हैं हम 2 6 2 6 8 1, मान लीजिए ये नंबर है, और आपको पता करना है कि ये perfect square number होगा या नहीं होगा। क्या करना पड़ेगा, केवल 3 से डिवाइड कर दीजिए और देखिए कि 2 रिमाइंडर आ रहा है कि नहीं आ रहा। केवल यदि 2 रिमाइंडर आएगा तभी हम कह पाएंगे। जैसे मान लीजिए 3 से डिवाइड करते हैं, यहाँ पर क्या मिलेगा, तो 3 3 8 जा 24 हो जाएगा, ठीक है। क्या बचेगा यहाँ पे, 2 बचेगा और 8 उतार लेंगे यहाँ पर, तो 3 9 जा 27, 1 बचेगा, 11 उतरेगा, 3 3 जा 9 होगा और 2 रिमाइंडर। देखिए 2 रिमाइंडर फिर से आ रहा है यहाँ पर। यदि 2 रिमाइंडर आ गया तो आप कह देंगे डायरेक्टली कि ये जो नंबर दिया हुआ था पहले पहले 2681 मीन्स 2681, ये perfect square number नहीं है। मतलब 2 रिमाइंडर जब आएगा तभी बस कहेंगे, केवल हमें रिमाइंडर जो है 0 भी आ सकता है और 9 भी 0 भी आ सकता है और 1 भी आ सकता है। जब 0 और 1 आएगा तो हम नहीं पता चलेगा कि वो है या नहीं है, लेकिन 2 पे बिल्कुल पता चल जाएगा कि वो नहीं होगा। तो ये चीज याद रखिए, मतलब कि हम डिवाइड 3 से तो कर सकते हैं ना फास्ट। तो मान लीजिए कि हमें पता करना है कोई दूसरा नंबर, मान लीजिए ए हम लेते हैं ऑप्शन यहाँ पर, और मान लेते हैं 823, रैंडम नंबर हमने यहाँ पता नहीं कि रैंडम नंबर ले लिया हमने 823। हम पता करना है कि ये perfect square है या नहीं है। तो हम तो पहले पहले चेक करेंगे ऊपर वाले जो दो methods हैं, तो पहले वाले चेक करेंगे कि 2 3 7 8 एंड हो रहा है कि नहीं हो रहा है। देखिए 3 आ गया इसमें ना, तो हम डायरेक्टली कह देंगे यहाँ पर कि ये क्या है, perfect square नहीं है, क्योंकि 3 आ रहा है, 2 3 7 8 में से कोई एक आना चाहिए, तो ये तो पहले ही हो गया करेक्ट, मतलब फाइंड हो गया। थर्ड property हो चुकी थी, फोर्थ प्रॉपर्टी। अब चेक करते हैं हम डिविजिबिलिटी बाई 4। यदि 3 से डिवाइड करने के बाद यदि पता नहीं चलता है तो हम 4 से डिवाइड करते हैं। जैसे 3 से कब पता नहीं चलेगा, जैसे मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है और वो नंबर है मान लीजिए हमारे पास 12, ठीक है। तो 12 यदि आप डिवाइड करेंगे 3 से, 12 नहीं कुछ और लीजिए, जैसे कि हम कोई एक नंबर ले लेते हैं जो 3 से डिवाइड करने पर पता नहीं चलता, तो उसे हमें 4 से डिवाइड करना पड़ेगा। जैसे कि let suppose 28, मान लीजिए 28 है, या 30 ले लेते हैं, सॉरी यहाँ ले लेते हैं 30, ठीक है। 30 जो नंबर है वह perfect square है या नहीं, यदि हम 3 से डिवाइड करेंगे तो पता चलेगा कि नहीं, तो 2 रिमाइंडर आना चाहिए 3 से, तो 3 1 जा 3 हम लेते हैं, तो यहाँ पे आ जाएगा 3 1 जा 3, सॉरी 3 आएगा, यहाँ पे 0 कट जाएगा, 0 उतारेंगे नहीं जाएगा, 0 बढ़ाएंगे, मतलब देखिए यहाँ पे 0 रिमाइंडर आ गया, मतलब अब ये नीचे आ गया 0 रिमाइंडर 3 से डिवाइड करने पर। तो यहाँ पर कहेंगे कि 0 आ गया तो हम नहीं पता कर पाएंगे, क्योंकि 0 आने पर हमें पता नहीं है कि ये perfect square है या नहीं, क्योंकि ये तो रूल हमने पढ़ा नहीं है। हमने रूल 3 से ये पढ़ा था कि जब डिवाइड करने पर 2 रिमाइंडर आता है, यदि 2 रिमाइंडर आएगा तभी कहेंगे कि ये नंबर जो है perfect square है, perfect square नहीं है, हम तभी कह पाएंगे। इसका मतलब कि 30 को चेक कैसे करेंगे तब, तो 30 को यदि 4 से डिवाइड करेंगे तब शायद हमें मिल जाएगा। तो चेक करते हैं, 30 को यदि 4 से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा, तो 4 7 जा 28, क्या मिलेगा 2 रिमाइंडर। मतलब देखिए 4 से जब डिवाइड करते हैं और यदि आपका रिमाइंडर आता है 2 या 3, सॉरी 4 में लिख दिया, 2 या 3, 2 या 3, तो हम कहेंगे कि वो जो नंबर है वो perfect square नहीं है। मतलब यदि हम 4 से डिवाइड करें किसी नंबर को और यदि रिमाइंडर आता है 2 या फिर 3, तो हम कहेंगे कि वो नंबर perfect square नहीं है। जैसे मान लीजिए कि हमारे पास 874, यदि एक नंबर है 874, हमें पता करना है कि ये perfect square है या नहीं। क्या करेंगे, हम इसे 4 से डिवाइड कर लेंगे पहले, तो 4 2 जा 8 हो जाएगा, कैंसिल आउट हो गया, 0 आ गया, 7 उतारेंगे, 7 में जाएंगे तो 1 बढ़ जाएगा और ये 4 से ले जाएंगे तो ये मिलेगा 3। अब 3 में, अब 3 4 उतार देंगे यहाँ पर और 4 से ले जाएंगे 8 बार जाएगा 32, रिमाइंडर क्या आएगा 2 आएगा। देखिए रिमाइंडर 2 आ गया ना, इसका मतलब कि 874 क्या है, perfect square नहीं है। लेकिन यदि आप कोई perfect square लेते हैं, जैसे मान लीजिए 625, ये क्या है, perfect square है। यदि आप 4 से डिवाइड करेंगे तो देखिए क्या आएगा, 4 से डिवाइड करेंगे तो या तो 0 आएगा या 1 आएगा, हमेशा हमेशा या तो 0 आएगा या 1 आएगा। और 3 से भी डिवाइड करेंगे तो या तो 0 आएगा या 1 आएगा, ठीक है। तो इसीलिए पता नहीं चल पाता कि वो perfect square है या नहीं है। तो 4 से डिवाइड करेंगे यहाँ पे तो 4 1 जा 4, 2 बचेगा और ये 2 उतारेंगे, 4 5 जा 20, 2 होगा, 5 उतारेंगे, 4 6 जा 24, 1 रिमाइंडर मिला ना, तो 1 रिमाइंडर आएगा या फिर 0 आएगा, कब? जब वो perfect square होगा तब। लेकिन जरूरी नहीं है हमेशा ऐसा हो, कभी ऐसा भी हो सकता है जैसे मान लीजिए कि 17 में भी रिमाइंडर क्या आएगा, 1 आएगा, क्योंकि 4 से डिवाइड करेंगे, सॉरी 4 से डिवाइड करेंगे यदि 17 को, तो 4 6 क्या होता है, सॉरी 4 4 4 जा 4 4 जा होता है 16, 1 रिमाइंडर बचा, 1 रिमाइंडर बचा, तो इसका मतलब ये थोड़ा है कि 17 क्या है, perfect square है, इसीलिए इससे पता नहीं चल पाता। तो हमें बस ये करना है फोर्थ डिविजिबिलिटी कंडीशन में कि 2 या 2 यदि आता है या फिर 3 आता है रिमाइंडर, तभी हम कहेंगे कि वो perfect square नहीं है। अब चलिए हम लोगों ने ये देख लिया कि कब हम कहेंगे कि नहीं होगा, ठीक है, कब हम कहेंगे कि वो गिवन नंबर जो है perfect square नहीं है, हमने ये चेक कर लिया मेथड नंबर 1 से। अब ये चेक करते हैं कि कब कहेंगे कि वो perfect square है, ठीक है, तो अब ये चेक करते हैं, और यह भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको ये चेक करना कि कब perfect square होगा। तो चलिए इसको हम नीचे यहाँ पर प्रॉपर्टी नंबर 2 ले लेते हैं और सॉल्व करते हैं। यहाँ पर हो जाएगा प्रॉपर्टी नंबर मेथड नंबर 2, ये आपका है मेथड नंबर 2, और इसमें पहला जो मेथड है वो है फैक्टराइजेशन मेथड, बाय फैक्टराइजेशन। देखिए फैक्टराइजेशन ऐसा मेथड है जिससे कि एग्जैक्टली फाइंड कर लेंगे कि वो जो है परफेक्ट नंबर होगा या नहीं होगा, ठीक है। जैसे मान लीजिए हमें पता करना है 282, ये perfect square number है या नहीं, तो क्या करना पड़ेगा, इसका फैक्टराइजेशन कर दीजिए। यदि फैक्टराइजेशन करते हैं तो यदि इसके फैक्टराइज करने में इसके जो फैक्टर्स आते हैं, फैक्टर्स का यदि पेयर बन जाता है, यदि पेयर बन जाता है, if pairs are formed of क्या, ऑफ फैक्टर्स, फैक्टर्स का यदि बन जाता है पेयर्स, तो हम कहेंगे कि जो गिवन नंबर है वो क्या है, एक perfect square है, नहीं तो कहेंगे कि नहीं है। इसे यहाँ पर कर लेते हैं, देखते हैं 2 से करेंगे तो क्या मिलेगा, 2 1 जा 2, 2 4 जा 8 एंड 2 1 जा 2। अब 141 का 141 से ही होगा एक बार में, तो हम यहाँ पर कहेंगे, अच्छा 3 से कट जाएगा, सॉरी, ये जो है 3 से ले जा सकते हैं, इसको ले जाते हैं 3 4 जा 12 और 2 बचा 21, 3 7 जा, अब 47 नहीं जाएगा, 47 1 जाए। देखिए अब यहाँ पर 2 किसी का भी पेयर बन ही नहीं पा रहा, तो हम कहेंगे कि this is not a perfect square number. तो फैक्टराइजेशन एग्जैक्टली बता देता है कि वह perfect square होगा या नहीं होगा। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है 625। और ये पता करना है कि ये perfect square होगा या नहीं होगा। तो पहले कर लीजिए इसको फैक्टराइजेशन। तो करेंगे 5 से तो क्या मिलेगा, 5 1 जा 5, तो एक बचेगा 12 हो जाएगा, और 5 2 जा 10, 2 बचा 25, 5 5 जा 25, फिर 5 से ले जाएंगे तो 5 2 जा 10 एंड 5 2 जा 10 एंड 5 5 जा 25, 5 से ले जाएंगे 5 5 जा, ठीक है, 5 1 जा 5। यहाँ देखिए 5 का पेयर बन रहा है, यहाँ पे एक पेयर बना, ये एक पेयर बना, तो 625 के factors में दो दो पेयर बन गए। पहला पेयर ये बना है, दूसरा पेयर ये बना है। तो जब भी दो पेयर बन गए, मतलब पेयर बनना चाहिए, पेयर यदि बन गया नंबर्स का तो कहेंगे कि वो perfect square है, यदि पेयर नहीं बनेगा तो हम कहेंगे कि perfect square नहीं है। तो कितना आसान है, मतलब ये एग्जैक्ट मेथड है ये फैक्टराइजेशन। यही है कि थोड़ा सा आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए कोई बड़ा नंबर दे दिया तो आपको फैक्टराइज करना पड़ेगा। जैसे मान लीजिए हमारे पास एक नंबर है और वो है आपका 1728। आपको फाइंड करना है कि ये perfect square होगा या नहीं होगा, तो इसको फैक्टराइज करना पड़ेगा। तो मान लीजिए फैक्टराइज करें हम यहाँ पर, तो हम पहले 4 से ले जाते हैं। ओके, तो 4 5 4 4 4 जा 16, 1 बचा 12 हो गया, 4 3 जा 12, 4 2 जा 8, ठीक है। फिर 4 से ले जाते हैं, 4 1 जा 4 एंड 0 बढ़ाएंगे 32 में ले जाएंगे तो 4 8 जा 32। यहाँ पर अब 2 से ले जाएंगे, 2 2 5 जा 10 एंड 2 4 जा 8। अच्छा 2 से 4 चला जाता है फिर से। ओके, 2 से ले जाएंगे यहाँ पे तो जाएगा यहाँ पे 2 2 जा 4 एंड 2 7 जा 14। ओके, यहाँ पे हो जाएगा 9 से ले जाइए, 9 3 जा फिर 3 जा, मतलब कि यहाँ पर जो बना है 1728, इसको लिख सकते हैं इस तरीके से। 4 को हम लिख सकते हैं ब्रेक करके 2 इंटू 2, और इस 4 को भी लिख सकते हैं ब्रेक करके 2 इंटू 2 इंटू ये वाला 2 है और फिर ये 2 है, इन दोनों को लिख लेते हैं इंटू। यहाँ पे देखिए 9 है 3 है, 9 को लिख सकते हैं 3 इंटू 3 और ये वाला 3 जो है हमें ऐसे लिखना पड़ेगा। अब देखिए पेयर बना है कि नहीं बना है, देखिए ये पेयर बना है, ये पेयर बना है, ये पेयर बना है और ये पेयर बना है, बट इसका पेयर नहीं बन पाया है। तो हम कहेंगे कि 1728 एक perfect square number नहीं है। तो कहने का मतलब है कि फैक्टराइजेशन मेथड एग्जैक्ट वैल्यू देता है और क्लियर कर देता है, और इससे आप बिल्कुल फाइनली पता कर पाएंगे कि एक नंबर जो दिया हुआ है वो perfect square है या नहीं। बस क्या करना है, फैक्टराइज करिए, उनके जो factors को बस देखिए कि पेयर बन रहा है कि नहीं। यदि पेयर बनेगा तो कहेंगे कि वह एक perfect square number है, यदि पेयर नहीं बनेगा तो हम कहेंगे कि वह perfect square number नहीं है। That's it. और जो मेथड 2 में जो दूसरा वाला मेथड है वो क्या है, वो है by long division method. By long division method, लेकिन लॉन्ग डिवीजन मेथड से एग्जैक्ट वैल्यू निकल जाती है, ठीक है, लॉन्ग डिवीजन मेथड। और इससे एग्जैक्ट वैल्यू निकाल लेंगे तो आप देखेंगे कि यदि एग्जैक्ट वैल्यू निकल गई, मतलब रिमाइंडर 0 आ गया लॉन्ग डिवीजन मेथड से, तो डायरेक्टली कर सकते हैं कि वो क्या है, perfect square number है। और लॉन्ग डिवीजन मेथड में यहाँ नहीं बताने वाला, ठीक है, बस ये समझ लीजिए कि इससे एग्जैक्ट वैल्यू पता चल जाती है, मतलब कि जो परफेक्ट मतलब इसका जो स्क्वायर रूट होगा वो पता चल जाएगा। स्क्वायर रूट यदि एग्जैक्टली निकल गया तो हम कहेंगे कि बिल्कुल ही वो perfect square है, है कि नहीं।
तो हम यहाँ समझ चुके हैं एग्जैक्टली कि कैसे हम पता कर पाएंगे कि दो नंबर्स perfect square हैं या नहीं। तो हमारे पास ये मैंने सबको बताया यहाँ पर, जैसे हम ऊपर से एक बार रिवाइज कर देते हैं आपको। पहला जो यहाँ property बताया मैंने वो ये था, ओके ये रहा प्रॉपर्टी मेथड 1। यहाँ पर ये देखा गया कि यदि एक नंबर एंड होता है 2 से, 3 से या 7 से या 8 से, ठीक है, तो हम कहेंगे कि वो perfect square नहीं है, केवल यही डिजिट्स होने चाहिए 2, 3, 7, 8। और दूसरा बताया मैंने ये कि ऑड नंबर ऑफ जीरोज यदि आते हैं किसी भी नंबर के एंड में, ऑड नंबर ऑफ जीरोज, तो हम कहेंगे कि वो perfect square नहीं है, ठीक है। और तीसरी बात ये बताया मैंने कि यदि हम 3 से डिवाइड करते हैं, यदि हम 3 से डिवाइड करते हैं एक नंबर को और यदि रिमाइंडर आ जाता है 2, तो हम कहेंगे कि वह perfect square नहीं होगा, कभी भी नहीं होगा। कब? जब रिमाइंडर 2 आए। यदि 0 या 1 आता है रिमाइंडर तो हम कहेंगे कि वो हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, तो इसीलिए हम उसकी बात ही नहीं कर रहे हैं। हमें बस देखना है कि रिमाइंडर 2 आना चाहिए। और यदि आप 3 से भी चेक नहीं कर पाए तो यदि आप 4 से चेक करना चाहते हैं तो 4 के लिए क्या करना पड़ेगा कि देखना पड़ेगा डिवाइड करने के बाद कि 2 और 3 की रिमाइंडर आना चाहिए। यदि 2 या 3 रिमाइंडर आता है 4 से डिवाइड करने के बाद, तो हम कहेंगे कि वो perfect square number नहीं है। तो हम ये चारों मेथड से पता कर लेंगे कि वो perfect square नहीं है। और जो मेथड नंबर 2 है इससे बस ये पता कर पाएंगे कि एग्जैक्ट वैल्यू पता कर पाएंगे कि वह होगा या नहीं होगा फैक्टराइजेशन से। माने factorization is the ultimate method, माने इससे एग्जैक्टली पता चल जाएगा कि वह परफेक्ट नंबर है या नहीं है, ठीक है। क्योंकि जब भी पेयर बनेगा आपका फैक्टर, जो फैक्टर्स होंगे उन फैक्टर्स के यदि पेयर बन गया तो हम कहेंगे कि वो एक perfect square number है। यदि पेयर नहीं बनेगा तो कहेंगे कि perfect square number नहीं है। और इस वीडियो में इतना रखते हैं और आप समझ चुके होंगे कि कैसे आप चेक करोगे किसी भी नंबर को। कोई भी नंबर है तो शुरू से आप इस्तेमाल करना, आप जो चार property लगाना पहले और फास्ट तरीके से फाइंड करने का सोचना। क्योंकि यदि मान लीजिए कोई नंबर ऐसे दिया हुआ है 2847 और कह रहा है कि बताइए कि perfect square number है या नहीं, तो यदि प्रॉपर्टी नंबर 1 आप जानते हैं और आपको ये पता है कि यदि एंड में 7 आ गया तो इसका मतलब कि perfect square नहीं होगा, तो क्यों चेक करना, फैक्टराइजेशन क्यों करना इसका, हमें वो टाइम वेस्ट ही नहीं करना ना, है कि नहीं। तो ये थोड़ा सा फास्ट तरीका है। तो इस वीडियो में हमने जो है पूरा डिस्क्रिप्शन कर दिया है, अच्छे से सब बता दिया। और यदि आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो लाइक कर दीजिए, दोस्तों शेयर करिए, और कोई भी डाउट होता है तो बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं और मैं हमेशा आपके लिए उपलब्ध हूँ। Thank you so much, bye.